छोटा हाथ ही गोल्ड गाड़ी है बिलकुल शोर्म कंडिशन में है कम प्राइस में आपको मिल जाएगी बहुत ही कम चली हुई है BS6 एंजरी गाड़ी काफी महेंगी है लेकिन ये BS4 की गाड़ी आपको दिखाऊंगा शोर्म कंडिशन में एक भी सक्रैच गाड़ी के उपर नहीं है चलिए शुरू करते हैं अज का वीडियो नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारे यूटिव चैनल शर्मा जाटो डील पे अगर आप पहली बार रहे हैं तो चैनल को सब्स्ट्राइब जूर कर लीजे यहाँ पे आपको ऐसे ही कुमर्शिल गाड़ी को वीडियो देखने को मिलते रहते हैं आज मैं आपको गाड़ी दिखा रहा हूँ मकड से लाइन परचेस की तरफ से टाटा एस गोल्ड गाड़ी model की अगर बात की जाए तो 2018 model की गाड़ी है सामरे में आपको टाटा एस की बैजिंग मिल जाएगी यहाँ पे टाटा का logo और गोल्ड की बैजिंग और मिल जाएगी क्रीम कलर की गाड़ी है बिल्कुल शोर्म कंडिशन में मेंटेंड है फर्स्ट अनर गाड़ी है और गाड़ी की खासियत कहा है आपको बता दू कि दोयर 18 मॉडल की गाड़ी है और 18 के 12 महीने यानि दिसंबर की गाड़ी है और गाड़ी की RC जो है वो दोयर 19 में बनी है बाकी गाड़ी बहुत ही कम चली हुई है और चारो के चारो टायर आपको brand new condition में मिल जाएंगे बाकी दोस्त आपको बता दू कि आज की वीडियो में हम जानेंगे क्या गाड़ी के उपर finance हो सकता है जा नहीं कहां पे गाड़ी खड़ी है कैसे आप इस गाड़ी को खरीज सकते हैं कितने पैसे पहले आपको देने होंगे finance अगर आप करवाते हैं तो अगर आप गाड़ी को cash में खरीचे हैं और गाड़ी का नंबर कहां का है तो सारी डिटेल अपको वीडियो के end तक मिल जाएगी तो वीडियो को पूरा end तक देखना काफी भाईयों के कमेंट आ रहे थे कि उंचा मोडल गाड़ी दिखाएं जो की brand new condition के हो तो यह दूस्तों गाड़ी टाटा इस गोल्ड 18 मॉडल की दिसंबर महिने की पंजाब नंबर गाड़ी है यहां पर आप कंडीशन चैकर सथे हैं टायर एक बहुत ही कम चली सरफ 13,000 किलोमेटर जो है गाड़ी चली हुई है फर्स्ट रॉनर गाड़ी है बिल्कुल ओके कंडीशन में है यहां पर थोड़ी मिट्टी आपको देखने के मिलेगी लेकिन गाड़ी बिल्कुल ओके है चारो के चारो टायर अगर आप परसेंटेज की बात करें तो आपको बता दूँ के 90 परतिशर टायर जो है नुक्सान नहीं हुए है डाला चेकर्स दें डाला भी बिल्कुल ओके कंडीशन में है तो डाला बिल्कुल अच्छी कंडीशन का लगा हुए है हाई डेक बाड़ी लगी हुई है कि टाटा इस गोल्ड चार गेर वाली यह गाड़ी है अब बाहर से तो आपने देख लिए अब आपको खोल के अंदर से एक बार दिखाता हूं गाड़ी का नजारा कैसा है तो गाड़ी काफी अच्छे से मेंटन करके रखीगी आप चेक कर सकते हैं कि डैश बोर्ड सीटे में गएरा बिल्कुल अच्छी हालत में है दोस्तों फर्स्ट और गाड़ी है और चली भी 13 यार हुई है तो ऐसे में कंडिशन तो आपको पता ही होगा कि अगर 13 यार गाड़ी कुछ भी नहीं होता लोडिंग गाड़ी के लिए 18-2012 महिने की गाड़ी है दिसंबर महिने की और 19 में इसकी आरसी बनी है तो 20 में आप मानके चल सेते हैं 20 मार्च में जो लॉगड़ा लग गया था उसके बाद तो गाड़ी चली ही नहीं है तो आप मानके चली है तकरीबन दोहर 19 जनवी से लेके दोहर 20 जनवी तक गाड़ी चली है जनी की एक साल गाड़ी चली है उसमें 13,000 गाड़ी 13,000 किलोमेटर चली है तो काफी कम चली हुई गाड़ी है फाइनास करवाने के लिए आप फाइनास भी करवा सकते हैं केवल लोकल्स के लिए पंजाब में फाइनास पसिल्टी एवेलेबल है देखिए फ्रांट भी बिल्कुल ओके कंडिशन में है तो गाड़ी की कैश की कीमत जो है वो रखीगी है तीन लाख नबे यार रपे में देखिए तो फाइनास करवाने के लिए आपको पहले डेड़ लाख रूपैर देते होंगे और याप ताटा की एस गोल्ड गाड़ी है चार गेर वाली गाड़ी है और इस गाड़ी की काफी जाड़ डिमांड रहती है क्रीम कलर की गाड़ी खास करके इसको पंजाब में काफी पसंद किया जाता है और इस गाड़ी से बड़ी सानी से देड़ तन तक वजन उठा के लेके जा सकते हैं गाड़ी का मैलेज भी काफी अच्छा है 18 से 20 किलोमेटर पती लीटर हाईवे के उपर लोड होने के बाद जब को मैलेज दे जाता है खाली गाड़ी 21 तक चल जाती है वीडियो अच्छा ल बाद बाद भीडियो गुर।